Hey friends, myself Ekta and welcome back to my channel Beauty by Ekta. So आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ winter makeup look. So winter season start हो गया है तो उसी की वजह से मैं आपसे ये शेयर करने वाली हूँ। तो मैं वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ गाइज मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए, बाजू में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आगे आने वाले मेरे सभी वीडियो आप आसानी से देख सके। तो let's get started.
So first of all हम स्किन केयर से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं टोनर के लिए यूज़ कर रही हूँ एल्प्स गुडनेस का ये ग्रीन टी टोनर और अच्छे से उसे अप्लाई करके डैप डैप कर दूँगी। और टोनर बहुत ही ज़रूरी होता है हमारी स्किन के लिए, तो पहले हमें वही यूज़ करना चाहिए। Then मैं यहाँ पे सीरम के लिए यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का ये रोज़ हिप सीरम और उसे भी अच्छे से अप्लाई करके अपने स्किन में एब्जॉर्ब कर दूँगी। टोनर, सीरम एंड मॉइस्चराइज़र ये तीन चीज़ें बहुत ही नेसेसरी होती है। सो, अगर आप लोग रूटीन में भी ये स्किन केयर फॉलो करते हो तो बहुत ही अच्छी रहती है हमारी स्किन। Then यहाँ पे अब बारी है मॉइस्चराइज़र की, तो उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मामा अर्थ का ये ऑयल फ्री फेस मॉइस्चराइज़र और उसे अच्छे से लेके अप्लाई करूँगी। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आपको थोड़ा ज़्यादा यूज़ करना चाहिए और अगर आपकी स्किन मेरी तरह ऑयली है तो आपको थोड़ा बहुत जितना नेसेसरी है उतना ही यूज़ करना चाहिए। तो अच्छे से मैं मॉइस्चराइज़र को यहाँ पे लगा दे रही हूँ। Then अब मैं यहाँ पे एक चीज़ ट्राई कर रही हूँ जो है ये गुड वाइब्स का फेशियल ऑयल। फेशियल ऑयल्स जो होते हैं वो हम विंटर्स में ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। सो ये मुझे किसी में फ्री मिला था तो अब मैं इसे यूज़ कर रही हूँ और इसे अपने हैंड में लेके थोड़ा सा और उसे भी डैप डैप कर लूँगी, अपने फेस पे अच्छे से लगा लूँगी। फेशियल ऑयल्स बहुत ही अच्छे रहते हैं। अगर आपको ऐसे नहीं लगाना है तो आप अपने मॉइस्चराइज़र या जो भी क्रीम अप्लाई कर रहे हो उसमें मिक्स करके भी इसे अप्लाई कर सकते हो। तो ये हो चुका है। अब यहाँ पे बारी है फेस makeup की। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम मैं यहाँ पे प्राइमर के लिए यूज़ कर रही हूँ लैक्मे एब्सोल्यूट का प्राइमर, जो मेरा करंटली फेवरेट है। मैं इसे बहुत पसंद कर रही हूँ आजकल लगाना। सो, यहाँ पे मैंने अपने टी जोन पे और अच्छे से सभी जगह पे प्राइमर अप्लाई कर दिया है। तो फर्स्ट मैं यहाँ पे अपनी आईब्रो फिल करूँगी। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी की मेरी ये जो आईब्रो पैलेट है उसे, और उसमें से डार्क ब्राउन शेड को लेके एक एंगल ब्रश की हेल्प से अच्छे से मैं अपनी आईब्रोज़ को फील कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं अच्छे से ब्राउज़ को फील कर रही हूँ। अब मैं ऑफ कैमरा अपनी दूसरी आई कंप्लीट कर दूँगी आईब्रो, और then यहाँ पे मैं स्विस ब्यूटी का ये जो कंसीलर है उसे यूज़ कर रही हूँ और उसकी मदद से अपनी आईब्रोज़ को क्लीन कर लूँगी।
आईब्रोज़ की क्लीन करने के बाद बहुत ही अच्छा लुक आता है गाइस। मैं अपने सभी वीडियोस में आप लोगों को यह बताती ही रहती हूँ। सो, यहाँ पे फर्स्ट मैं अपनी वन आई का makeup कंप्लीट करूँगी और then of camera दूसरी आई करूँगी, क्योंकि फिर टाइम बहुत ही लगता है और वीडियो भी ज़्यादा लंबी हो जाती है। तो यहाँ पे मैं स्पूली की हेल्प से उसको सेट करना भूल गई थी, तो बाद में उसे सेट कर रही हूँ। और then मैंने वही concealer as a eye base use किया और ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से उसे डैप किया। और यहाँ पे मैं अपना फिटमी का ये जो लूज़ पाउडर है मेबलिन का उसे यूज़ कर रही हूँ। गाइस ट्रस्ट मी बहुत ही अच्छा पाउडर है, आप लोग इसे यूज़ कर सकते हो। सो, अब बारी है आई makeup की। तो यहाँ पे मैं अपनी वेट एंड वाइल्ड की जो आई शेडो पैलेट है उसे यूज़ कर रही हूँ और उसमें से जो डार्क ब्राउन शेड है उसे एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से अपने आउटर we पे अप्लाई करूँगी। सो, यहाँ पे मैं क्रीज़ में कोई भी कलर अप्लाई नहीं कर रही हूँ, वही कलर को मैं क्रीज़ में भी थोड़ा बहुत ब्लेंड कर लूँगी और उसी तरह मैं अपने आउटर we से अंदर की ओर इस कलर को ब्लेंड करूँगी। Then यहाँ पे मैं ये अपनी ब्यूटी आर्टिस्ट की पैलेट है उसे यूज़ कर रही हूँ और उसमें से एक जो शिमरी शेड है पिंक सा उसे लेके मैं अपने इनर we पे अप्लाई करूँगी और then उसे एक ब्रश की हेल्प से अच्छे से अप्लाई करूँगी और then उसे मर्ज भी कर दूँगी जिससे कोई फाइन लाइंस या क्रीज जैसा कुछ भी ना नज़र आए। सो, मैं उतना कुछ नहीं कर रही हूँ, बस इतना ही आई makeup में कर रही हूँ। सो, अब मैं आईलाइनर के लिए यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ अपनी ब्लू हेवन की ये स्केच आईलाइनर और अच्छे से एक विंग लाइनर मैं ड्रॉ कर लूँगी। सो, आप लोग देख सकते हो मैं कैसे विंग लाइनर ड्रॉ कर रही हूँ। और then मैं यहाँ पे ऑफ कैमरा अपनी दूसरी आई कंप्लीट करके आपसे मिलती हूँ। सो yes, यहाँ पे मैंने अपनी दोनों आईज़ कंप्लीट कर ली है और एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से जो भी मेरा फॉल आउट है या कुछ तो उसे मैं रिमूव कर दे रही हूँ। सो, अब फेस makeup की बारी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ पे डालेंगी इसाबेला का कंसीलर जो एक ऑरेंज कलर करेक्टर है उसे यूज़ कर रही हूँ और अपने डार्क स्पॉट और अपने अंडर आई को कवर करने के लिए यूज़ करूँगी और then beauty blender की हेल्प से उसे डैप डैप कर लूँगी। सॉरी गाइस, बाहर से बहुत सारे हॉर्न्स की आवाज़ आ रही है तो प्लीज़ उसे इग्नोर करना। सो ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे डैप डैप करने के बाद यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी स्टेक वकी की ये जो कंसीलर पैलेट है ये, और उसमें से एक डार्क शेड को लेके उसके ऊपर मैं अप्लाई करूँगी। सो गाइज़ ये मैंने कुछ नया सीखा है। सो I hope आप लोगों को भी ये हेल्पफुल रहेगा और पसंद आएगा, क्योंकि इसे ब्लेंड करने के बाद जो बेस है वो बहुत ही फ्लॉलेस लगता है और कुछ भी ऐसा ऑरेंज या कुछ नहीं दिखेगा, आप लोग देखना लास्ट में। सो, उसके ऊपर मैं ये शेड को अप्लाई करूँगी और then उसे भी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से डैप डैप करके ब्लेंड कर लूँगी। So guys you can see कि बहुत अच्छे से ब्लेंड हो रहा है ये और पूरा ब्लेंड होने के बाद मेरा फेस बहुत ही अच्छा लग रहा है, कुछ भी ऐसा नहीं लग रहा है कि लगाया था ऑरेंज या कुछ भी। सो, या तो अब बारी है फाउंडेशन की। तो उसके लिए मैं यहाँ पे मेबलिन फिट मी का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ इन दी शेड थ्री वन ज़ीरो और उसे लगा के अच्छे से उसे भी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से डैप डैप करके ब्लेंड कर लूँगी। और गाइज़ आप लोग अपने नेक को कवर करना मत भूलिएगा क्योंकि वो भी नेसेसरी है। तो यहाँ पे मैं वहाँ पे भी अप्लाई कर रही हूँ फाउंडेशन और उसे भी डैप डैप करके ब्लेंड कर लूँगी। सो, मैंने कम्प्लीटली सब कर दिया है। तो अब बारी है अगेन कंसीलर की। तो मैं वही स्विस ब्यूटी का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ और उसे जो एरियाज़ पे नेसेसरी है, जहाँ पे ज़रूरत है, वहाँ पे उसे यूज़ कर रही हूँ और उसे भी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। और गाइस सभी प्रोडक्ट्स की लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी। अगर आप लोग परचेज़ करना चाहो तो आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। तो अच्छे से इसे मैं ब्लेंड कर दे रही हूँ। सो गाइस स्विस ब्यूटी का ये जो कंसीलर है बहुत ही अफोर्डेबल है और फुल कवरेज देता है, ट्रस्ट मी बहुत ही अच्छा है। तो अगर आप लोग चाहो तो आप भी इसे परचेज़ कर सकते हो। और then अब ये हो चुका है तो अब बारी है बेस को सेट करने की। तो उसके लिए अगेन मैं जो मेरा फिट मी का लूज़ पाउडर है उसे यूज़ कर रही हूँ और एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से मैं अपने पूरे बेस को सेट कर लूँगी। सो, अब जो मेरी वेट एंड वाइल्ड की ये पैलेट है उसमें से एक ब्राउन शेड को लेके उसे एज अ ब्रॉन्ज़र मैं यूज़ करूँगी और उसे अप्लाई कर रही हूँ। आप लोग देख सकते हो अच्छे से मेरी जॉ लाइन पे और सभी जगह पे मैं उसे अच्छे से अप्लाई करूँगी। सो, यहाँ पे मैं नोज़ को भी कॉन्टोर करूँगी उसी की हेल्प से। तो मैंने पहले ब्रश से ट्राई किया बट then मैंने अपनी फिंगर्स की हेल्प से ही नोज़ को कॉन्टोर कर दिया। देन यहाँ पे जो तीन शेड है, एक पिंक सा और कोरल सा, तो सभी को मिक्स करके मैं उसे एज अ ब्लश यूज़ कर रही हूँ। So guys you can see कि बहुत ही अच्छा लग रहा है। गाइज आपके पास कोई भी पैलेट हो आप उससे बहुत ही अलग अलग तरह से यूज़ कर सकते हैं। और देन मैं उसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से और एक ब्रश की हेल्प से भी थोड़ा बहुत ब्लेंड कर लूँगी जिससे बहुत हार्श ना दिखे। और देन हाइलाइटर के लिए भी मैं यही पैलेट यूज़ कर रही हूँ और उसमें से जो शिमरी शेड है उसे एज अ हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ गाइज़। सो मैं यहाँ पे अपने ब्रिज ऑफ द नोज़ और चीक बोन्स और सभी जगह जहाँ पे हाइलाइटिंग की ज़रूरत है वहाँ पे यूज़ कर रही हूँ इसे। और देन फिंगर्स की हेल्प से मैं अपने ब्राउ बोन्स को भी हाईलाइट करूँगी और एक ब्रश की हेल्प से देन इनर कॉर्नर्स में भी इसे अप्लाई कर दूँगी।
सो, अब मैं यहाँ पे अगेन अपनी जो वेट एंड वाइल्ड की पैलेट है उसमें से डार्क ब्राउन शेड को लेके उसे लोअर लैश लाइन पे स्मज आउट कर रही हूँ, जिससे स्मोकी सा लुक दिखे। मुझे ऐसे लुक बहुत ही पसंद है, मैं मोस्टली ऐसा करती हूँ मेरे सभी लुक्स में। देन यहाँ पे मैं काजल के लिए यूज़ करूँगी फेसिस कैनेडा की काजल और इन दी शेड ब्लैक, और देन उसे अपनी अपर वाटर लाइन और लोअर वाटर लाइन दोनों पे अप्लाई करूँगी अच्छे से। सो इट्स डन, कंप्लीट हो चुका है ये। तो यहाँ पे makeup makeup fixer यूज़ कर रही हूँ मैं ब्लू हेवन का, और देन ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से डैप डैप कर लूँगी। और इसके बाद मैं मस्कारा अप्लाई करूँगी, क्योंकि कभी-कभी मस्कारा अप्लाई करने के बाद हम makeup fixer यूज़ करते हैं तो वो स्प्रेड होती है उसकी वजह से। तो यहाँ पे मैं मेबलिन की कलोसल मस्कारा यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही अच्छी मस्कारा है ये गाइस। और उसकी हेल्प से मैं लोअर लैश लाइन और अपर लैश लाइन दोनों को आ, कोट कर दूँगी इसकी हेल्प से। तो इट्स डन. तो मेरे लिप्स यहाँ पे ड्राई हो रहे थे तो मैंने यहाँ पे निविया का लिप बाम यूज़ किया, और देन यहाँ पे मैंने मैक की मिनी लिपस्टिक यूज़ की हुई है in the shade Russian red में भी। सो, उसे अच्छे से अप्लाई कर दूँगी। सो इट्स डन गाइज. तो ये है मेरा फाइनल लुक। आई होप आप लोगों को ये लुक अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो प्लीज़ ढेर सारे लाइक्स और कमेंट करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। So thank you for watching and love you all, bye bye, see you soon.